नमस्कार साथियों, SSC G S point में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे इलेवेंथ क्लास के चैप्टर नाइन की संविधान एक जीवंत दस्तावेज। संविधान एक जीवंत दस्तावेज पार्ट फर्स्ट है। तो देखो, हम बात करें संविधान को पुनः तैयार क्यों किया जाता है, यानी जो संविधान एक बार बन जाता है तो उसमें परिवर्तन क्यों होता है, एक प्रश्न है। तो इसका आंसर एक हो गया परिस्थितिगत परिवर्तन। कुछ तो ऐसे परिवर्तन होते हैं जो परिस्थिति के अनुसार किए जाते हैं, क्योंकि जब संविधान बनाया तब परिस्थितियाँ कुछ और थी और अब परिस्थितियाँ कुछ और है, तो हमें परिवर्तन करना जरूरी हो जाता है। एक होता है सामाजिक परिवर्तन। सामाजिक का मतलब समाज में धीरे धीरे बदलाव आता है। जैसे पहले पुराने ज़माने में अलग बातें थी, अब नए ज़माने में नई सोच हो गई, नई बातें हो रही है, तो समाज के अनुसार परिवर्तन करना जरूरी होता है। और तीसरा होता है राजनीतिक उठापटक। राजनीतिक उठापटक का मतलब है कि जो राजनेता है वो अपने हिसाब से संविधान को तोड़ मरोड़ते हैं, अपने हिसाब से संविधान को बनाते हैं। जैसे पाकिस्तान के परवेज मुशर्रफ ने अपने हिसाब से संविधान को बदल दिया, यानी जो खुद जो राष्ट्रपति था उसका अपना कार्यकाल बढ़ा दिया। अब हम बात करें विश्व के इतिहास में कि संविधान कहाँ कितनी बार बदला गया, तो जो यूएसएसआर है, सोवियत संघ है, उसने चौहत्तर सालों में अपना चार बार संविधान बदला है। चौहत्तर सालों में चार बार। 1918 में उनका संविधान बना, उसके बाद 1924 में दूसरा संविधान बना, 1936 में तीसरा संविधान बना, 1977 में चौथा बदलाव किया और उन्नीस सौ तिरानवे में उन्होंने अंतिम बार इसमें बदलाव किया, यानी चार बार यहाँ के संविधान में परिवर्तन हुआ। इसी प्रकार हम एक और उदाहरण देखें तो फ़्रांस में 200 सालों के अंदर पांचवा गणतंत्र हुआ, यानी चार बार इसी में भी परिवर्तन हुआ। सत्रह सौ तिरानवे में जो फ्रांसीसी क्रांति हुई उसके जस्ट बाद में जो संविधान बना सत्रह सौ तिरानवे में बना, उसके बाद 1848 में इसमें परिवर्तन हुआ, फिर अठारह सौ पचहत्तर में परिवर्तन हुआ, फिर 1946 में परिवर्तन हुआ और अंततः उन्नीस सौ अट्ठावन में जाके और पांचवा गणतंत्र बना, यानी संविधान में यहाँ भी चार बार परिवर्तन हुआ। अब ये उदाहरण हम इसलिए दे रहे हैं ताकि अब हम पर हमारे भारतीय संविधान की बात करें तो उसमें अभी तक कोई परिवर्तन की आवश्यकता महसूस नहीं हुई। तो प्रश्न है कि हमारा संविधान क्यों अपरिवर्तनीय रहा? अपरिवर्तनीय का मतलब हमारे संविधान में हमने क्यों नहीं ऐसे बदलाव किए? क्यों? क्योंकि उसकी सफलता का राज यह है कि हमारे जो संविधान निर्माता थे वो बड़े ही दूरदृष्टि थे। दूरदर्शी का मतलब होता है उन्होंने उस समय ही दूर की सोच ली, उस समय ही उन्होंने सोच लिया कि आने वाले समय कैसा आएगा और हमें संविधान में क्या-क्या प्रावधान रखने हैं।
तो उन्होंने आज जो घटित हो रहा है वो उसी समय उन्होंने इसके बारे में नियम कानून बना दिए। फिर है हम सब सम्मान करते हैं। हमारा संविधान सफल होने का कारण यह भी है कि हम सब उसका आदर करते हैं, हम संविधान का सम्मान करते हैं, इसलिए संविधान को हम बदलाव की बात नहीं करते। जैसे हमारे कोई दादाजी है, नानी है, नाना जी है, यदि हम उनका सम्मान करेंगे तो हमारे दिमाग में कभी नहीं आएगा कि इनको हम घर से निकाल दें या इनको हम बदल दें या इनको हम एक तरह से वृद्धाश्रम में भेज दें। और देश की दशाओं के अनुकूल हमारा संविधान जो बना है, हमारे देश की जो दशाएँ हैं, दशाओं का मतलब देश की विविधता है, भाषा है, धर्म है, जाति है, पाति है, वर्ग है, इन सभी के अनुकूल हमारा संविधान बना है, इसलिए हमें इसमें कोई परिवर्तन की आवश्यकता नज़र नहीं आती। फिर भविष्य के प्रश्नों का उसी समय हल, यानी जो भविष्य में प्रश्न उठने वाले थे उसका हल उसी समय 1946 में ही, क्योंकि संविधान बना 1946 में और आज चल रहा है 2019, तो 19 के प्रश्नों का जवाब 46 में ही दे दिया गया। इतने दूरदृष्टा थे वो, भविष्य के प्रश्नों का उसी समय उन्होंने हल निकाल लिया। अब संविधान संशोधन की प्रक्रिया, और उन्होंने फिर कहा कि अगर आपको बदलना भी है कुछ तो उसके लिए उन्होंने एक प्रक्रिया अपनाई कि संविधान संशोधन कर सकते हो। इसके लिए उन्होंने अनुच्छेद 368 संविधान में डाल दिया कि इस अनुच्छेद के तहत, इस प्रावधान के तहत आप संविधान में संशोधन कर सकते हो। अब संविधान संशोधन क्या है? संशोधन का मतलब है कि जैसे कोई किताब लिखी हमने, और जैसे मैं ये बना रहा हूँ, इसमें अगर मैं ये हटा की जगह कुछ और लिखना चाहता हूँ तो एक बार तो ये छप गई किताब, अब इसके बाद इसमें संशोधन होगा। तो इसी प्रकार संविधान हमारा बन गया, लेकिन उस संविधान में अगर कोई शब्द हटाना है, कोई जो कोई डिजिट है, कोई अंक है, उसको बदलना है, पंद्रह की जगह बीस करना है, दो हज़ार की जगह पाँच हज़ार करना है, तो वो संशोधन कहलाता है। उदाहरण के लिए जैसे उस समय सौ रुपये का चालान था किसी के हेलमेट लगाने पे, हेलमेट नहीं लगाने पे, अब सौ रुपये दे के तो कोई भी बिना हेलमेट चल जाएगा। अब हमें चालान करना है हज़ार रुपये, तो सौ की जगह हमें हज़ार लिखना है, तो ये ये संशोधन हो गया। तो संविधान संशोधन की प्रक्रिया का हमें ऑप्शन दिया गया। और संविधान हमारा लचीला भी है और कठोर भी है। अब लचीला का मतलब क्या है? लचीला का मतलब है कि जो बदलाव के प्रति खुली दृष्टि है, यानी संविधान हमारे जो भी हम बदलाव करना चाहते हैं उनके लिए आराम से हम बदलाव कर सकते हैं, साधारण कानून के द्वारा हम बदलाव कर सकते हैं। तो लचीला हो गया यानी नरम हो गया, मुलायम हो गया। और कठोर, कठोर का मतलब बड़ा टाइट, बड़ा ही निर्मम। क्यों? क्योंकि अनावश्यक बदलाव के प्रति कठोर रवैया अपनाता है हमारा संविधान। यानी हम अनावश्यक अगर बदलाव करना चाहे बिना कोई ज़रूरत के, हमारी मर्जी के लिए, हमारी तानाशाही के लिए, तो संविधान क्या हो जाता है? कठोर हो जाता है, यानी उसमें संशोधन की प्रक्रिया कठोर हो जाती है। यानी कुछ संशोधन तो हम आराम से कर सकते हैं और कुछ संशोधन करने में हमें कठिनाई अनुभव होगी। तो अब बात करें हम कि संविधान संशोधन की प्रक्रिया क्या है। तो संविधान संशोधन हमारे अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में दिया गया है। इस तीन सौ अड़सठ में क्या लिखा हुआ है कि संसद नए उपबंध या इन उपबंधों को पुराने को बदल या हटा सकती है। यानी कोई भी प्रावधान अगर हमारे संविधान में किए हैं तो उसकी जगह नया उपबंध जोड़ सकती है और पुराने को या तो बदल सकती है या पुराने को हटा भी सकती है। और ये तीन प्रकार से होता है। एक तो होता है सामान्य बहुमत से। अब सामान्य बहुमत क्या है? सामान्य बहुमत का मतलब है कि विधि द्वारा, विधि द्वारा का मतलब नियम से, बिना तीन सौ अड़सठ के, बिना तीन सौ अड़सठ, ये दोनों तीन सौ अड़सठ के प्रावधान है, ये सादा सामान्य बहुमत है, यानी आधे से अधिक। अगर पाँच सौ पैंतालीस सदस्य है लोकसभा में तो दो सौ तिहत्तर सदस्यों के काम से ही ये चल जाएगा। दो सौ तिहत्तर सदस्य अगर इसके प्रावधान के पक्ष में है, कोई बदलाव के पक्ष में है, तो ये संशोधन हो जाएगा। अनुच्छेद दो, जैसे नए राज्यों का निर्माण, संसद चाहे तो नए राज्य का निर्माण कर सकती है इस आधार पर सामान्य बहुमत से। क्षेत्रफल बढ़ाना अनुच्छेद तीन, अनुच्छेद तीन क्या कहता है? किसी भी राज्य का क्षेत्रफल बढ़ाया या घटाया जा सकता है, तो ये भी सामान्य बहुमत से हो सकता है। अब दूसरा प्रकार क्या है? संसद के दोनों सदनों में भिन्न भिन्न विशेष बहुमत। ये थोड़ा कठिन है। इससे क्या कठिन है कि संसद के दोनों सदनों में यानी लोकसभा में राज्यसभा में भिन्न भिन्न यानी अलग अलग विशेष बहुमत। और विशेष बहुमत क्या चीज़ है भैया? विशेष बहुमत बहुत ही विशेष है। ये तो बहुमत हो गया सामान्य, ये हो गया विशेष। इसका मतलब है कुल सदस्यों का आधे से ज़्यादा जो इसमें है, यानी दो सौ तिहत्तर तो होने ही चाहिए। उपस्थित की दो तिहाई, अगर उसमें तीन सौ सदस्य उपस्थित है तो उसका टू थर्ड और होना चाहिए। अब सोचो अगर पाँच सौ पैंतालीस ही उपस्थित हो जाए तो गुणा दो बटा तीन, तो लगभग तीन सौ चौंसठ सदस्य चाहिए। अब यहाँ तो दो सौ तिहत्तर से ही काम हो रहा था, अब यहाँ अगर पूरे सदस्य आ गए उस दिन तीन सौ चौंसठ चाहिए, तो देखो कितना कठिन हो गया। कहाँ तो अब दो सौ तिहत्तर तो हमेशा सरकार के पास रहते हैं, क्योंकि दो सौ तिहत्तर नहीं हो तो सरकार ही ना बने।
जो प्रधानमंत्री है वो समर्थन पे कर टिकता है, जो उसकी पार्टी के जो सदस्य हैं वही दो सौ तिहत्तर से ज़्यादा होते हैं, जब ही तो प्रधानमंत्री बना। तो ये तो सामान्य बहुमत हो गया, लेकिन यहाँ दिक्कत आती है अगर उपस्थित ज़्यादा लोग आ गए तो उसका दो तिहाई इतना होता है। तो यहाँ दोनों ही कंडीशन पूरी होनी चाहिए, कुल सदस्यों का आधे से ज़्यादा और उपस्थिति का दो तिहाई। ये है दूसरे प्रकार का। तीसरे प्रकार का है विशेष बहुमत प्लस कुल राज्यों की आधी विधायिकाएं, यानी विशेष बहुमत यानी ये दोनों कंडीशन तो होनी चाहिए पूरी, साथ में कुल राज्य कुछ कुल राज्यों की, जैसे हमारे उनतीस राज्य हैं तो उनमें से आधी लगभग साढ़े चौदह, साढ़े चौदह को हम पंद्रह लिख सकते हैं, यानी पंद्रह राज्य उसके बारे में हाँ कह दे, यानी वहाँ भी क्या हो जाए, इस प्रस्ताव को मान लिया जाए, प्रस्ताव पास हो जाए। तो विशेष बहुमत तो है ही, साथ में कुल राज्यों की आधी विधायिका है, ये सबसे ज़्यादा कठिन है। तो इसमें ये जो बात कर रहे थे कि अनावश्यक बदलाव के लिए कठोर रवैया, तो कठोर रवैया ये है और लचीला रवैया ये है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि संविधान संशोधन की तीन प्रकार की विधि है। सामान्य बहुमत जो बिना इसके हो सकता है, विधि द्वारा केवल, संसद के दोनों सदनों में भिन्न भिन्न बहुमत, और विशेष बहुमत प्लस कुल राज्यों की आदि विधायिका। अब तक हमारे देश में 124 संशोधन हो चुके हैं 2019 तक। अब हम बात करें कि स्विट्जरलैंड, रूस और इटली में जनता की हिस्सेदारी से भी संशोधन होते हैं, यानी जनता भी उसमें भाग लेती है। जबकि हमारे यहाँ कौन लेता है? हमारे यहाँ लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा और राष्ट्रपति, ये चारों मिलके ये काम करते हैं। अब बात करें संशोधन की विषय वस्तु, तो देखो संशोधन अलग-अलग हिसाब से तीन प्रकार का होता है। पहला होता है तकनीकी या प्रशासनिक। अब तकनीकी प्रशासनिक का मतलब हम कहते हैं ना तकनीकी खामी आ गई, तकनीकी प्रॉब्लम, टेक्निकल। टेक्निकल का मतलब कई बार संविधान में ऐसी लैंग्वेज हो जाती है, उस लैंग्वेज को बदलनी पड़ती है या उस डिजिट को बदलनी पड़ती है। जैसे पंद्रहवें संविधान संशोधन था जिसमें जो उच्चतम न्यायालय के जो न्यायाधीश है उनकी उम्र साठ से बढ़ाकर बासठ वर्ष कर दी। तो जो साठ था इस साठ को बासठ कर दिया प्रशासनिक दृष्टि से, प्रशासनिक सुविधा के लिए। इसी प्रकार सर्वोच्च न्यायालय से एससी, सुप्रीम कोर्ट के जो न्यायाधीश वगैरह हैं उनके वेतन बढ़ाने थे, ये पचपनवा संशोधन था। तो वेतन ये मान लो अगर साठ हज़ार है तो उसको डेढ़ लाख कर दिया, डेढ़ लाख है तो तीन लाख, ये वेतन बढ़ाने का संशोधन है। इसी प्रकार एस सी एस टी का जो आरक्षण है उसको दस साल के लिए बढ़ाया। अब शुरू शुरू में एस सी एस टी को आरक्षण दिया गया था केवल दस साल के लिए, यानी उन्नीस सौ साठ तक के लिए, फिर इसको सत्तर तक के बढ़ा लिया, फिर अस्सी तक बढ़ा दिया, फिर नब्बे तक बढ़ा दिया, फिर दो हज़ार तक बढ़ा दिया, फिर दो हज़ार दस तक बढ़ा दिया, अब दो हज़ार बीस तक है ये। अब दो हज़ार बीस से पहले इसे फिर बढ़ा के दो हज़ार तीस तक कर देंगे। तो ये संविधान संशोधन द्वारा ही हुआ। साठ को सत्तर कर दिया, बस इतना सा हुआ है, साठ को सत्तर, सत्तर को अस्सी, अस्सी को नब्बे, ऐसे। दूसरा प्रकार है राजनीतिक आम सहमति, यानी जो राजनेता है हमारे, जो राजनीति करते हैं, वो अपनी हिसाब से अपनी सहमति के आधार पर, यानी वो सारे दल मिलकर, जैसे दल बदल विरोधी कानून है, बावनवा संशोधन हुआ। अब ये जो बावनवा संशोधन हुआ वो दल बदल निरोधक कानून था, यानी इसके बाद कोई भी, क्योंकि पहले क्या होता था कि कोई भी किसी भी दल का बंदा अपनी पार्टी को छोड़ के दूसरे दल में शामिल हो जाता था, तो मेहनत करती वो पार्टी, और जब लड्डू चखने की बात आए तो उस पार्टी को छोड़ के दूसरे में चल जाता था। इसे रोकने के लिए इसमें भ्रष्टाचार भी बढ़ता था, क्योंकि दूसरी पार्टी उसे कुछ प्रलोभन देती थी, धन देती थी, इसलिए वो जाता था। तो इसलिए दल बदल कानून लाया गया। अब कोई भी बंदा, कोई भी नेता अपनी पार्टी छोड़ के दूसरे में नहीं जा सकता। यदि जाता है तो उसकी जो सदस्यता है, यदि वो एमपी है या एमएलए है तो उसकी सदस्यता रद्द कर दी जाएगी। कौन सा संशोधन है? बावनवा संशोधन। इसी प्रकार इक्यानवा संशोधन, ये क्या था? इक्यानवे संशोधन में भी लगभग यही बात थी। फिर 21 से 18 वर्ष, 21 से 18 वर्ष एक आयु की गई मतदा, मतदाता की। पहले मतदाता की आयु थी 21 साल, उसको क्या कर दिया, घटाकर अब 18 साल कर दिया। इसी प्रकार तिहत्तरवा चौहत्तरवा संशोधन, वो भी आम सहमति से बना। तो ये सारे संशोधन वो है जो आम सहमति से, यानी जो सभी राजनीतिक दल जिनको चाहते थे। अब तीसरा प्रकार है संशोधन का विवादास्पद। विवादास्पद क्या है? विवादास्पद का मतलब जैसे अड़तीसवां, उनतालीसवां और बयालीसवां संशोधन, ये तीनों संशोधन विवादास्पद कहलाते हैं। यानी ऐसे संशोधन जिनमें किए गए बदलाव झगड़े होने लगे, जिन जिन्हें में किए गए बदलावों से विवाद होने लगे, झगड़े होने लगे, या सभी दलों को वो बात हजम ना हो, सभी दल उस पर सहमत ना हो, उन्हें हम विवादास्पद संशोधन कहते हैं। हालांकि ये जो संशोधन किए गए वो अनुच्छेद तियालीस और वो संशोधन तियालीस और चौवालीसवें संशोधन के द्वारा इनको निरस्त कर दिया गया। ये जो भी बदलाव किए गए, इन बदलावों को रोक दिया गया किसके द्वारा? तियालीसवें और चौवालीसवें। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये अड़तीस, उनतालीस, बयालीसवें संशोधन को किन संशोधन द्वारा रोका गया? तियालीसवें और चौवालीसवें। और एक क्वेश्चन आता है, लघु संविधान संशोधन किसे कहते हैं? बयालीसवें को, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा बदलाव किए थे। जैसे क्यों कहते हैं लघु संविधान इसको? लोकसभा की अवधि पाँच साल से छः साल कर दी बढ़ाकर, और इसमें मूल कर्तव्य जोड़े गए, पहले दस जोड़े गए और अब वर्तमान में ग्यारह मूल कर्तव्य है।
फिर केशवानंद मामले को चुनौती दी गई। अब केशवानंद मामला क्या था? केशवानंद मामला था, देखो 1973 में केशवानंद बनाम भारती, केशवानंद भारती बनाम भारत सरकार, एक ये मामला था। इसमें सर, सर्वोच्च न्यायालय ने फैसला दिया कि मूल संरचना का सिद्धांत, उसने मूल संरचना का सिद्धांत दिया कि भाई जो संविधान में जो मूल ढांचा है संविधान का, संविधान की जो मूल विशेषताएं हैं उनको संसद बदल नहीं सकती, उनमें संसद संशोधन नहीं कर सकती। अब हम बात करें फिर क्या किया, मौलिक बदलाव। ये लघु संविधान में बहुत सारे मौलिक बदलाव किए, इनसे नाराज होकर इन्होंने काम किया। फिर प्रस्तावना में बदलाव किया गया, प्रस्तावना में दो नए शब्द जोड़े गए, समाजवादी और पंथ निरपेक्षता। ये जो दो है वो शब्द इसी समय जोड़े गए बयालीसवें संशोधन में। सातवीं अनुसूची में बदलाव किया गया, तिरपन अनुच्छेद बदले गए, टोटल तिरपन अनुच्छेद थे जिनको बदल दिया गया, इसलिए हम इसे लघु संविधान कहते हैं। अब मूल संरचना का सिद्धांत एवं संविधान के विकास में योगदान, ये जो मूल संरचना का सिद्धांत है इसने संविधान के विकास में क्या योगदान दिया, तो मैंने बताया था ये केस था केशवानंद मामला, केशवानंद भारती बनाम भारत सरकार। तो क्या योगदान दिया? एक तो संसद की संशोधन शक्ति सीमित कर दी। पहले संसद ये समझती थी कि हम कोई सा भी संशोधन कर सकते हैं, इस सिद्धांत से, इस फैसले से संसद की जो संशोधन करने की शक्ति है वो क्या हो गई, सीमित हो गई। और संविधान को सीमा में संशोधन, संविधान को जो संशोधन करना है वो सीमा यानी लिमिट में रहकर करना था अब। और मूल संरचना में आखिरी निर्णय न्यायपालिका का होगा। इससे ये भी बात सामने आई कि अगर मूल संरचना कौन सी है कौन सी नहीं है, इसका निर्णय कौन करेगा, अदालत करेगी, न्यायपालिका। और ये जो सिद्धांत है ये 40 सालों तक इसी को आधार बनाकर और संविधान की व्याख्याएं की गई। तो दोस्तों ये नाइन्थ क्लास का चैप्टर, इलेवेंथ क्लास का चैप्टर नाइन था, पार्ट फर्स्ट। पार्ट सेकंड के लिए अगला वीडियो देखें। देखो इसको सबसे पहले सब्सक्राइब करो आप और अपने दोस्तों को शेयर करना ना भूलें। शेयर करोगे तो ज़्यादा से ज़्यादा दोस्त आपकी इनको देखेंगे और फ़ायदा ले पाएंगे। धन्यवाद।